आउजबिल्लाहिमिन शेटवानिर्वजीम बिस्मिल्लाहिदु अख्मान रहीम असलाम लेकुम दोफ्तों मैं हूँ मौसिन दवा और आप लोग देख रहे हैं 24 आर फेमेंट टीचर्ज ऑनलाइन यूट्यूब चैनल दोफ्तों हमारी इंट्रोड़क्शन तो कंप्यूटिं की क्लाफ चल रही है और आज की क्लाफ का हमारा टॉपिक अल्गुरिदम्स, डिफकवरी, ट्रेटेजिव, एंड लूप्स है दोफ्तों आज की क्लाफ हमारी क्लाफ 23 है आज की क्लाफ शुरू करने से पहले हम ये देख लेते हैं कि हमने पिछली क्लाफ के अंदर क्या पढ दूरी होती है उसके साथ ही हम लोगों ने देखा था कि अल्गुरिदम्स की इप्तदा कब हुई हमने देखा था कि इसको यूज करने के सवाइब क्या क्या है और इससे रिलेटिड कॉनसेप्ट यानि अबस्ट्रेक्ट रिप्रिजेंटेशन प्रोग्राम एंड प्रोफि देखा है इससे रिलेटिड बने आपको एक्जेंपल के वरिए एक अल्गुरिदम को रिप्रिजेंट करना भी सिखाया दोस्तों आज की क्लास में जैसे मैंने आपको पहले भी बिताया कि हम लोग बात करेंगे अल्गुरिदम डिसकवरी स्ट्रेटेजीव की हम देखेंग देखेंगे और हम देखेंगे कि हमारे पास कौन कौन सी डिफरेंट फॉर्म्स अवेलेबल हैं लूप की तो चलिए दोस्तों आज की क्लास शुरू करते हैं आज की क्लास में जैसे मैंने आपको पहले बिताया कि हमारी जो एल्गुरिदम पहली स्ट्रेटेजी डिसकवरी वह है रिवर्स इंजेनरिंग रिवर्स नाम से ही जाहिर है कि हम उल्टा चलते हैं यानि के रिवर्स चलते हैं और हम अपना एक अल्गुरिदम पर्डियूस करते हैं वें दा प्रॉब्लम इस तो फाइंड आवे औस प्रॉडियूसिंग अपर्टिकुलर आउपट फाम ग कैसे प्रॉडियूस हुई है तो उसके लिए हम लोग रिवर्स इंजेनरिंग इस्तमाल करते हैं दोस्तों सक्रीन के ओपर आपको एक एग्जेंपल नजर आ रही है मेकिंग अफलार विड़ पेपर के हमने जो है ये एक फलार बना हुआ सक्रीन के ओपर नजर आ रहा है जो पेपर से बनाया गया यानि कागव से बनाया गया है हमने अगर ये देखा हमारे पास ये प्रॉबलम है कि हमने ये देखना है कि ये फलार जो है वो कैसे बनाए तो इसके लिए हमें रिवर्स जाना पड़ेगा यानि के पीछे जाना पड़ेगा और स्टेप बैस्टेप द ah lepas step number 17 को देखेंगे तो व्हों कुछ Hoover cycle का है इसके बाद step number 16 को देखेंगे इसको जोड़ा जा रहा है इसके बाद step नमब्र 13 है, इसके अंदर वो hablando flour को दिखाया गया है, इसके अंदर हमें यह दिखाया गया कि हमने कैसे flour बनाना है, इसके बाद step 11 है, 10 है इसके बद 9 है, इसके इसके एक आइड़ इन को दिखाया जा जारहा है इसके बाद step number 7 है step 6 है step 5 है 4 है 3 है 2 है और यह हमारे पास पहला step है तो दोस्तो हमने ये देखा कि reverse engineering के अंदर हमने किसी भी particular output को अगर देखना हो कि कैसे produce की गई है तो उसके लिए में reverse जाना पड़ता है यानि के पीछे जाना पड़ता है तो ये हमारे पास एक algorithm discovery strategy है इसके बाद हमारे पास दूफरी जो algorithm discovery strategy है वो है look for related problem के हमारी जो problem होती है उफर related हम algorithm तलाश करते हैं in this matter we are trying we are not trying to find out the algorithm to solve the problem but only first that algorithm which resolve our problem हमारा मक्षज जो है वो algorithm को तलाश करना नहीं होता बलके हम ये देखते हैं कि कौन सा ऐसा algorithm है जो हमारी problem को जो है वो ठीक करेगा तो दोस्तों इसके लिए जो है इसको समझाने के लिए मैं आपको दो example यहां पे दिखाऊंगा जिफ की मदद पर आपको पता चलेगा कि problem फेम ही है almost लेकिन algorithm जो है वो different हम use कर रहे हैं तो यहां पर example हम देखते हैं यहां पर देखें आपको कुछ नाम लिखे हो इनवरा आ रहे हैं जिसमें आबिद है विशान है आईशा है और एहमद है तो दोफतों हमने इनको अरेंज करना है offending order के अंदर यानि के एक नाम फे जो नाम शुरू होता है वो पहले आए और जो बाकी है alphabetically इसी तरह end में है तो आबिद देखें बिल्कुल ठीक जगा पे लिखा हुआ है इसके बाद विशान और आईशा है इसको हमने swap करना है यहां पर देखें हमारे तीन स्टेप लगे हैं और हमारी जो नाम है वो alphabetically order के अंदर हो गए है इसी तरह same ही example है इसके अंदर जो नाम है वो different है वाहिद है अली है रेहान है और वकाफ है तो यहां पर देखें यहां पर भी वही चार नाम है और इनको हमने offending order के अंदर करन है तो वाहिद और अली इनको हम swap करेंगे तो अली पहले आ गया वाहिद बाद में आ गया वाहिद और रेहान को जब हम swap करेंगे तो रेहान अली के बाद आ जाएगा और पिर वाहिद आ जाएगा वाहिद और वकाफ को फिर swap करेंगे तो वकाफ पहले आ जाएगा alphabetically और वा तो यहाँ पर देखें दोस्तों प्रॉबलम हमारी same है नाम भी हमारे चार है same है हमने उनको alphabetically arrange करना है तो वहां पे एक और algorithm use हुआ है जिसके अंदर तीन step हमने use किये हैं यहाँ पे जो है एक और algorithm use हुआ है जिसके अंदर हमने चार step किये हैं तो दोस्तो हमने problem जो हमारी है उससे related जो हमें algorithm फाइदा देगा उसको हमने discover करना है तो यह हमारे पाफ second strategy है look for a related problem इसके बाद दोस्तो हमारे पाफ अगली जो strategy है वो है top-down and bottom-up methodology दोस्तो यह हमारे पाफ दो किसम की methodology हैं इनको भी हम देख लेते हैं top-down methodology in this method we are breaking the original problem into the fuck problem one is able to approach the overall solution in terms of step each of which is easier to solve than the either original problem हम top-down के अंदर क्या करते हैं top-down के अंदर हमारे पाफ जो big problem है उसको हम छोटे-चोटे हिसों में तक्सीम करते हैं और फिर उन छोटे-चोटे हिसों को solve करते हैं तो हमारी जो original problem है वो solve हो जाती है इसके साथ ही आपको जो है एक तस्वीर नज़र आ रही है इसमें देखें यह हमारी orange color वाली एक big problem है और उसको तीन नीचे छोटे हिसों में तक्सीम किया गया है जब यह तीन हिसे इसके solve हो जाएंगे तो हमारी जो big problem है वो solve हो जाएगी इसके बाद जो दूसरी हमारी approach है वो है bottom up approach अब bottom up approach इसका बिल्कुल अपविट है in this method we are progress from the specific to the general के हम ने जो सब problem की है उससे हम उपर की तरफ आते हैं तो यहां पर देखें तस्वीर के अंदर आपको दिखाया गया है कि नीचे वाले अगर तीन आपके solve हो जात इसको हम bottom up approach कहते हैं तो यह भी हमारे पास एक approach available है for discovering the algorithm दोस्तों इसके बाद हमारा अगला जो topic है आज की class का वो मैंने आपको पहले भी बिताया था कि iterative structure यानि के repetition कि एक चीफ जो बार बार repeat होती है जैसे मैं आपको कहता हूं कि आपने जो है वो two का table लिखना है आप दे कि आप one से लेकर hundred तक जो है वो किंती लिखे हैं तो इसके अंदर भी कुछ even जा है वो बार बार repeat हो रही है यह मैं बात कर रहा हूं with respect to the programming तो हम जब भी programming के अंदर किसी चीज़ को repeat करते हैं repetition करते हैं इसके लिए हम use करते हैं loop if we want to repeat anything we need loop structure for example अब यहां पे देखे मैं जो ह 24 hours 7 teachers online five time पांच बार जो है वो मैं लिखना चाहता हूं 24 hours 7 teachers online तो यहां पे देखे मैंने पहले जो है वो fee out लिखा यह मैं आपको fee bluff bluff का फिटरेक्टर दिखा रहा हूं यह मैंने इस लिए select किया है क्यूंकि आपका जो introduction to computing का course है उसके इंदर भी हमारे जो आगे चलके coming lecture वो fee plus plus के उपर हैं तो यहां पे जो है मैंने आपको concept दे रहा हूं see out देखें हमने 24 hours 7 teacher online invited कमास के लिखा यह one time print हो गया फिर two time हो गया फिर three time हो गया फिर four time हो गया फिर five time हो गया तो यहां पे देखें यह अभी तो हमारी five time है और अगर यही मैं कहूं कि हमने जो है वो print करना ह 24 hours 7 teachers online hundred time या one million time तो हम जो है वो इसी तरह की बार बार जो है वो statements लिखनी पड़ेंगी तो यहां पे देखें हमारा जो है वो repeat हो रही है चीज़ें तो repeat करने के लिए हम लोग मैंने आपको बताया iterative structure के अंदर हम लोग loops use करते हैं तो loops के साथ देखें हमारा जो code है वो यहा यहां पर मैंने loop का नाम लिखा while numbers left than five के हमारा जो numbers है वो पांच या पांच के बराबर होगा या पांच पे कम होगा और फी आउट 24 hours 7 teachers online numbers equal number plus one के हम जो है देखेंगे पहले loop की condition के अंदर आएंगे number हमारा देखें यहां पे जहां पे five लिखा हुए one होगा यह देखें हमा हमारा five से जो है वो कम है तो हमारी यह जो statement है three out और less than less than 24 hours 7 teachers online यह प्रिंट हो जाएगी उसके बाद number plus number plus number equals number plus one तो हमारा जो number है पहले one था अब इसके अंदर one plus हो गया तो two हो गया two जो है वो हमारा five से less है तो उस नतीजे में भी हमारी यह statement जो है वो प्रिंट हो जाएगी इसी तरह हम चलते जाएंगे और आखिर के अंदर जब यहां पे आ जाएगा five और इसके साथ हम add करेंगे one तो यह fix बन जाएगा अब देखें fix जो है वो ना तो five के equal है और ना ही five से less है तो हमारी जो control है वो loop से बाहर चला जाएगा और हमारा जो program है वो खत्म हो जाएगा और यही अगर हमने one million time लिकना हो तो यहां पे numbers जो है वो हम five की बजाए one million डाल देंगे या एक अजार के बार अगर हमने print करना है तो एक अजार डाल देंगे तो फिर अफ यह एक चोटी सी chain से जो है हमारी इतनी बार जो है वो print हो जाएगा और इंशायला coming lecture के अंदर जब है वो forms है loops की जो दो forms है वो हमारे पाफ पहली जो form है वो pre test loop है और जो दूसरी है वो post test loop है अब हम बारी बारी देखते हैं कि pre test loop क्या होते हैं और post test loop क्या होते हैं pre test loop in this type of loop the loop first test the condition if the condition is true then move to the body and execute the body क्या हम सब्सक्राइब कंडिशन को चेक करते हैं जैसे मैंने आपको बताया कि number equals five के हमारा जो और left than five के हमारा जो number है वो या तो पांच होना चाहिए या पांच से कम होना चाहिए then the we move to the body portion loop की body के उपर जाते हैं और फिर वो हम body के अंदर जो हमने fee out left than left than और invited commas के अंदर 24 hour seven teachers online लिखा था वो हमारी execute होगी तो यह देखें pre-test का मतलब यह है कि first of all we have checked the condition of that loop हम condition check करेंगे और फिर हम body को execute करेंगे इसकी भी यहां पर आपको जो है वो एक diagram नज़रा रही है यहां पर देखें हम test condition और पिर condition अगर true है तो body हमारी execute हो जाएगी अगर हमारी condition जो है व execute होगी तो control हमारा दुबारा वापस condition के पास चला जाएगा while वाली या for वाली या जो भी हम loop यूज कर रहे है उसमें इसके साथ हमारी जो दूसरी form है loop की वो है post test loop अब post test loop के अंदर क्या होता है in this type of loop the loop first execute the body of the loop then move to the condition if the condition is true then the loop terminate if the condition is false then the it start again अब हम जो है इस loop के अंदर क्या करते हैं सबसे पहले body को execute करते हैं उसके बाद condition के अपर जाते हैं अगर हमारी condition true है तो हमारा जो loop है वो खत्म हो जाएगा अगर हमारी condition false है तो हमारा जो loop है वो दूबारा फे start हो जाएगा इसको भी graphically represent किया गया देखें body execute होगी अगर हम हमारी condition जो है वो false है तो हमारी जो body है वो दुबारा execute हो जाएगी अगर condition true है तो हमारे जो loop है वो खत्म हो जाएगा तो ये दो हमारे पास forms available है loop की एक pretest loop है और एक हमारे पास post test जो है वो loop है दोस्तों आज की class के अंदर हम लोगों ने loops के हवाले पढ़ा है अब हम एक example द print all multiple of 5 between 1 and 100 including both 1 and 100 हमने जो है multiples देखने हैं 5 के साथ एक से लेकर 100 तक के अंदर तो हमने इसका pseudo code लिखना है पिछी भी class हमारी pseudo code के हवाले से थी लेकिन ये जो pseudo code हमने लिखना है ये loop के हवाले से लिखना है तो यहां पर देखें pseudo code आ जाएगा सबसे पहले set x to 1 while है x less than 20 और right x और x multiply by 5 आ जाएगा कि हमारा जो है जितने भी नंबर है एक से लेकर 100 तक हमने लिखने है तो यहां पर 20 की बजाए हम 100 लिख देंगे तो हमारा जो x है वो पहले one set है तो इसको x equals x multiply by 5 आ जाएगा कि हमने हर जो नंबर है उसको 5 के साथ जो है वो multiply करना है इसी को अगर हम c++ के structure के अंदर लिखना चाहें तो हम लिखेंगे int x is equals 1 c in x हमने c in देना है x का जितने भी आप number जो है वो हम पर print करना चाहते हैं तो वो x में आ जाएंगे और यहां पर देखें while कि हमने जो है वो फिरस 20 तक लेकर जाना है तो हमारी condition देखें यहां पर 20 तक जो आ जाएगा तो इससे हमें multiples का पता चल जाएगा तो दोस्तों यह थी हमारी आज की class आज की class खतम करने से पहले आप जल्दी से अपनी notebook भी open कर लें क्योंकि मैं आपको एक exercise भी देना वाला हूं write a pseudocode that perform the following the program will print the counting number from 1 to 100 हम ने एक से लेकर 100 तक जो गिंती लिखनी है इसका आपने pseudocode भी लिखना है और इसका आपने C++ का code भी लिखना है with the help of and using the loop structure which we have been studied in our today's fashion दोस्तों आज की class हम यहीं पर खतम करते हैं और खतम करने से पहले एक बार quickly जो है वो summarize कर लेते हैं कि आज की class के अंदर हम लोगोंने क्या पढ़ा है आज की class के अंदर हमने algorithm discovery strategies के हव वाले से पढ़ा है और उसकी दो अक्साम के बारे में पढ़ा है दोस्तों आज की class में यहीं पर खतम करता हूं और आखिर मेरी तमाम दोस्तों से फिर वही गुजारिश है कि अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लग रही हैं तो आप उन्हें like कीजिए अपने दोस्तों क कि लाफ में उफवकत तक के लिए मौफिन भाई को इजावत दीजिए थैंक्यू वरी मच्छ दौफ्तों अलाहाफिव